Power BI के dashboards के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ विजुअलाइजेशन चार्ट्स या प्लॉट ही नहीं बना सकते, बल्कि आप टेबल्स भी बना सकते हैं जो प्लॉट्स की तरह या dashboard की तरह नजर आते हैं। इस लेक्चर के अंदर हम वही देखने वाले हैं। तैयार हैं आप? चलें स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, प्लस के बटन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे ten anti table on to table not anti table. So मैं यहाँ पे इस एक पॉइंट पे आऊँगा, मैं इसको जूम इन करता हूँ। यहाँ पे मेरे पास बिल्ड की ऑप्शन है, बिल्ड के अंदर मेरे पास ये टेबल की ऑप्शन है। मैं टेबल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपके पास एक टेबल ऐड हो गया। ठीक है, ये एक टेबल है जो आपको नजर आ रहा होगा। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे ये जो एक निशान आ रहा है formatting का, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और ऐड डेटा यहाँ से भी कर सकता हूँ। ऑन the other side मैं यहाँ पे डेटाबेस पे क्लिक करके और ये बिल्ड पे, इन दोनों पे क्लिक करके इन दोनों टैब्स को ओपन कर लूंगा। अब आप देखें कि मेरे पास caret, cut, clarity and so on so forth यहाँ पे मौजूद है। मैं यहाँ से उठाता हूँ क्लैरिटी को, कॉलम को ऐड करता हूँ, you see कि यहाँ पे आपके पास टेबुलेटेड फॉर्मेट के अंदर एक चीज़ आ गई है क्लैरिटी की और ये टेबल आपके पास शो हो रहा है। मैं यहाँ पे कलर्स को ऐड करता हूँ, now you will see कि कलर और क्लैरिटी दो चीज़ें आपके पास आ गई हैं। अब मैं यहाँ पे प्राइस को शो करता हूँ and now you will see कि ईच कॉलम की आपके पास प्राइस, यानी कि colour cut and colour clarity and then sum of price. And you will also see something like this कि आपके पास कुछ इस तरीके से प्रॉपर वे के अंदर पूरे का पूरा आपके पास एक टेबल आ गया जिसका टोटल भी नीचे दिया हुआ है। और यहाँ पे आप सम ऑफ द प्राइस की बजाय एवरेज भी लिख सकते हैं, median, count, maximum, whatever you want to do, you can also write down that one. अगर, अगर आप चाहते हैं कि यहीं पे आपके पास, अ, डेप्थ नहीं, इसको छोड़ते हैं, हम यहाँ पे कट को बल्कि यस, अ, डेप्थ को ऐड करते हैं, एक और न्यूमेरिकल वैल्यू को ऐड करने की कोशिश करते हैं। Let's see, यहाँ पे मैं डेप्थ को ऐड करता हूँ, now you will see two numeric column और आपके पास colour, clarity and so on बाकी चीज़ें आ गई। And this is how you can actually make your data based on the sum. और इसको हम एक, एक तरह का पिवट टेबल भी बोल सकते हैं जो हमारे पास डिफरेंट किस्म के एनालिसिस करने के लिए यूटिलाइज किया जाता है when we are doing some kind of, uh, Excel या data analysis on different kind of big data. तो आपके पास हर कलर का, हर क्लैरिटी का, हर डेप्थ का डिफरेंट डेटा आपके पास आ रहा है सम की बेस पे। And this is how you can actually create a table. और इस टेबल को आप यहाँ पे क्लिक करके फोकस मोड के अंदर भी देख सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। और ये फोकस मोड आपको दिखाता है कि किस तरीके से आपका पूरे का पूरा टेबल नजर आएगा। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, जूम आउट करने के बाद यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इसको एक्सपोर्ट डेटा भी कर सकता हूँ जैसे हमने पहले सी एस वी फाइल के अंदर किया था। And this is kind of data, इसको मैं डेटा टेबल बोलता हूँ और ये सी एस वी फाइल भी हमारे पास सेव होगी। ऑन दी अदर साइड अगर आप चाहते हैं कि इसको शो एज टेबल किया जाए, क्योंकि ये पहले ही टेबल है तो नीचे भी एज ए टेबल वैसे ही आएगा, लेकिन यहाँ पे आपके पास थोड़ी सी कंसाइज इन्फॉर्मेशन होगी which you can also see up here. तो इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ हमें। But on the other side अगर हम चाहें तो ऑटोमेटिकली फाइंड क्लस्टर्स भी कर सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं फील्ड जो हैं एक से पंद्रह मेजर्स हैं जो एक्सीड कर गई हैं, इस वजह से हमारे पास क्लस्टर्स नहीं बन रहे। So we need to find clusters, वो we can do that later on. कैसे हम कर सकते हैं, मैं यहाँ से सम ऑफ डेप्थ जो है उसे निकालता हूँ और अब चेक करते हैं कि अगर हमारे पास क्लस्टर्स बनते हैं। स्टिल नॉट वर्किंग। अगर मैं कलर निकाल दूँ then we can see, now you can see cluster, uh, clarity के क्लस्टर्स हमने बनाने, clusters of for clarity. Automatically मैं ओके पे क्लिक करता हूँ और वी विल सी कि हमारे पास क्लस्टर्स किस तरीके से बनते हैं इस टेबल की बेस पे। And now you can see कि हर क्लस्टर जो है वो सेपरेट चीज़ों को शो कर रहा है। ऑब्वियसली जब भी आप क्लस्टरिंग करते हैं, अगर आपको मशीन लर्निंग के लेक्चर्स याद हैं तो हम सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिक डेटा पे क्लस्टरिंग करते हैं, नॉट ऑन कैटेगोरिकल डेटा, क्योंकि कैटेगरीज तो पहले हमें क्लस्टर्स बता रही हैं ना, छः किस्म के या सात किस्म के। And this is how you can actually view different kind of data as a table. तो मैं यहाँ पे डेप्थ और बाकी चीज़ें एज इट इज़ रख देता हूँ जैसे हमने पहले रखी थी। और आपके ख़ास तौर पे चीज़ों को आप यहाँ पे मेंटेन भी कर सकते हैं। से for example I would like to remove sum of the price from here और प्राइस को यहाँ पे ऐड कर देते हैं। So this is how it looks like the table. समझ आ गई है? होपफुली आपको समझ आ रही होगी power bi के प्रॉपर लेक्चर्स की। और अगर आपको समझ आ रही है तो please like, share and subscribe our lectures, videos, this course, जिससे आप हमारी हेल्प करने में हमारी मदद करेंगे। हेल्प करने में हमारी मदद करेंगे। चलो समझ तो आ गई ना आपको। See you in the next one.